Hello everyone, welcome back to my channel. तो पार्ट की शुरुआत में जुआन उस पौधे को ढूँढने जा रहा था। तो मिरन की मॉम उसे एक घर का पता बता के कहती है, उस घर के ओनर को माउंटेन का चप्पा चप्पा पता है तो वो तुम्हें गाइड कर सकते हैं। तो जुआन उसी घर की तरफ़ चल देता है। रास्ते में उसे वही लड़का जियान मिलता है। वो जुआन के पीछे पीछे चलने लगता है। तो जुआन कहता है कि तुम मुझे फॉलो क्यों कर रहे हो? तो जियान कहता है कि अगर तुम मुझे अपने साथ नहीं लोगे तो मैं तुम्हें ऐसे ही फॉलो करूँगा। तो जुआन उसको इग्नोर करके जाने लगता है। कुछ देर चलने के बाद जुआन उस घर में पहुँचता है और डोर नॉक करता है तो वो अंकल दरवाज़ा खोल के कहते हैं कि आपको किससे मिलना है? तो जुआन कहता है कि मुझे माउंटेन में जाना है तो क्या आप मुझे गाइड करोगे? अंकल कहते हैं हाँ ज़रूर, यही तो मेरा काम है। और वैसे तुम लोग माउंटेन क्यों जाना चाहते हो? वहाँ मज़े करने लायक कुछ भी नहीं है, वहाँ तो बस लोगों जड़ी बूटियों लेने जाते हैं। जुआन भी लाइक क्या अनवा पौधा भी लेने जाते हैं? अंकल कहते हैं हाँ वहाँ पर रिसेंटली बहुत ही सारे अनवा पौधा उगा है। लगता है कि तुम दोनों बहुत ही प्रोफेशनल हो। तो जान कहता है कि ऐसे नहीं होगा, ये उसी पे तो स्टडी कर रहा है। ये सुनकर अंकल कहते हैं कि तुम लोग साइंटिस्ट रिसर्च के लिए आए हो, मुझे बहुत ही सारा काम है, मैं तुम्हें गाइड नहीं कर सकता, तुम लोग जाओ। और उसके मुँह पे ही दरवाज़ा बंद कर देते हैं। तो जुआन गुस्से में जियान को घूरने लगता है। जियान कहता है क्या हुआ, मैं तो बस मज़ाक कर रहा था। तो जुआन गुस्से में वहाँ से जाने लगता है। तो जियान उसके पीछे पीछे आता है और कहता है मुझे थोड़ा ना पता था कि यहाँ के लोग रिसर्च पसंद नहीं करते हैं, और वैसे हम उस अनवा पौधे को ढूँढने के लिए ड्रोन भी तो इस्तेमाल कर सकते हैं। और वो रुक कर किसी को कॉल करके कहता है कि जल्दी से मेरे लिए एक ड्रोन भेजो। तो जुआन उसके लिए रुकता नहीं और चला जाता है। रास्ते में मिरन जुआन को देखती है तो वो अपने बालों को एक पेड़ की टहनी में फंसा लेती है और वो जुआन को कहती है कि रुको ना जुआन, देखो ना मेरा बाल यहाँ पर फंस गया है, प्लीज निकाल दो। तो जुआन आके उसके बालों को निकाल देता है। तो मिरन कहती है कि तुमने मेरी इतनी मदद की तो मुझे तुम्हारा कर्जा उतारने के लिए तुमसे शादी करनी होगी। जुआन भी लाइक नहीं नहीं मिस मिरन, मेरा इतना लक कहाँ जो मैं तुमसे शादी कर सकूँ। मिरन कहती है हाँ बात तो सही है, लेकिन अभी मेरे पास तुम्हारा कर्जा उतारने के लिए कुछ भी नहीं है, चलो तुम ये एप्पल ले लो, जो कि उसका आधा खाया हुआ था। जुआन भी लाइक मुझे भूख नहीं है, तुम ही खाओ, और एप्पल उसके मुंह में ठूस के चला जाता है। तो मिरन पीछे से चिल्लाती है कि जुआन अर्थ गोल है, भले तुम कहीं भी जाओ हम फिर मिल जाएंगे। इसके बाद जुआन जाके माउंटेन में अनवा पौधा ढूंढने लगता है। तभी वहाँ जियान आके कहता है यार ये जगह इतनी खराब है कि यहाँ ड्रोन भी नहीं उड़ सकती। और फिर उसके पास बैठकर कहता है प्रोफेसर जुआन क्या आप अभी एक लड़की से मिले? तो जुआन हैरानी से उसकी तरफ देखने लगता है। जियान कहता है कि मुझे आप में से फीमेल परफ्यूम की स्मेल आ रही है, कहीं आप फीमेल परफ्यूम तो यूज नहीं करते? तो जुआन उसको इग्नोर करके फिर से अनवा पौधा ढूंढने लग जाता है, लेकिन उसके हाथ बस टूटा या फिर सूखा हुआ अनवा पौधा ही लगता है। तो फिर आज रात को भी तियान तियान मिरन से मिलने आती है। मिरन सैड होकर कहती है कि आज भी जुआन ने मुझे रिजेक्ट कर दिया, वो मुझे बिल्कुल भी पसंद नहीं करता। तो तियान तियान कहती है कि ऐसी बात नहीं है, वो अंदर से तुझे पसंद करता होगा, लेकिन तू उसे इतना परेशान करती है कि वो तुझसे दूर भागता है। अगर तू उसे अभी ऐसे काम में हेल्प करेगी जिसकी अभी उसे जरूरत है तो वो जरूर तेरे आगे पीछे घूमेगा। तभी मिरन को याद आता है हाँ वो तो यहाँ पर अनवा पौधा के लिए आया है, लेकिन उसे वो आसानी से तो नहीं मिलने वाला। वो तियान तियान को अपना सारा प्लान बताती है। तो तियान तियान कहती है अरे हाँ तू तो माउंटेन का चप्पा चप्पा जानती है, अब तो जुआन तेरा ही हुआ। अगले दिन जुआन फिर से अपने काम पे लग जाता है, वही अनवा पौधा ढूँढने में। दूसरी तरफ़ मिरन नदी में नहाने आती है, लेकिन तभी बारिश आ जाती है तो वो बारिश से बचने के लिए एक जगह पे आ जाती है और तभी जुआन भी बारिश से बचने के लिए वहीं पर आ जाता है। मिरन भी लाइक ओ नहीं, मैं तो अभी बिना मेकअप के हूँ। लेकिन हाँ वो तो मुझे बिना मेकअप के पहचान ही नहीं पाता। तो वो जुआन से तांत्रिक की तरह बातें करने लगती है। वो कहती है कि मुझे पता है कि तुम अनवा पौधा ढूँढने के लिए आए हो, लेकिन बच्चा तुम्हें इस रास्ते में अनवा पौधा नहीं मिलेगा, तुम्हें दूसरे रास्ते से जाना चाहिए। जुआन को उसकी बात समझ तो नहीं आ रही थी, लेकिन वो इतनी फनी अंदाज में बोल रही थी कि उसकी हँसी छूट रही थी। मिरन कहती है, देखना बच्चे, मेरे दस गिरने पे यहाँ पर रेनबो आ जाएगा। और उसके दस गिरने पर बारिश रुक जाती है, लेकिन रेनबो नहीं आता तो मिरन जल्दी से जाने लगती है। तो जुआन भी उसके पीछे बाहर आता है तो वो देखते हैं कि रेनबो दिख रहा है। मिरन कहती है, देखा बच्चा, मैंने कहा था ना। और वो जाने लगती है तो उसका कपड़ा नीचे गिर जाता है, लेकिन वो नहीं देखती और चलती रहती है। तो जुआन पीछे से आवाज़ लगाता है, मिरन तुम्हारा कपड़ा गिर गया। तो मिरन जल्दी से उठाने आती है। तभी वो एकदम शॉक्ड होकर कहती है, क्या इसने अभी मुझे मिरन कहा? ये कितना एम्बेरसिंग है। और वो जल्दी से कपड़ा उठा के वहाँ से भाग जाती है। तो जुआन हंसने लगता है। अगले सीन में मिरन मेकअप कर रही थी तो वो सोचती है कि मैंने तो मेकअप भी नहीं किया हुआ था, तो उसने मुझे पहचान कैसे लिया? अब मैं उसको क्या मुँह दिखाऊँगी, ये कितना एम्बेरसिंग है। अगले सीन में मिरन चोरी चोरी छुप छुप के अपने घर में आती है। वो बाहर से देखती है कि जुआन अकेले बैठा हुआ है, तो वो उसके पास जाके कहती है, देखो तुम मेरी बात मान जाओ, अगर तुम मेरे पेरेंट्स के सामने मेरा बॉयफ्रेंड होने का नाटक करोगे तो मैं तुम्हें पूरा माउंटेन घुमाऊँगी। तभी उसे अपने मॉम के आने की आवाज़ आती है, तो वो हड़बड़ा के जुआन के ऊपर ही गिर जाती है। तभी उसके मॉम डैड अंदर आ जाते हैं और वो उन्हें ऐसे देखकर एकदम चौंक जाते हैं। तो मिरन जल्दी से जुआन के ऊपर से उठती है। मॉम भी लाइक, मिरन तुम यहाँ क्या कर रही हो? मिरन कहती है, सब सब सरप्राइज, आप लोगों को मेरा सरप्राइज कैसा लगा? मॉम मैंने आपको बहुत ही मिस किया और उनके पास जाने लगती है। मॉम कहती है, वही रुक जा, तू अभी इसके साथ चिपकी क्यों थी, क्या तू इसे जानती है? तो मिरन कहती है, हाँ हाँ यही तो मेरा बॉयफ्रेंड है। मॉम भी लाइक, क्या सही में, हमें लगा ही था, लेकिन तुम दोनों अलग अलग क्यों आए? तो मिरन जवान से चिपक के कहती है, मैं तीन दिनों से बहुत ही बिजी थी तो मैं इसके साथ नहीं आ पाई और मैंने इसे आप लोगों के बारे में बताया भी नहीं था, लेकिन फिर भी ये हमारे होटल में ही रुका, देखा हम एक दूसरे के लिए बने हैं। और कॉलकट वाली स्माइल देकर जुआन से कहती है, प्लीज जुआन बचा लो प्लीज। तो जुआन कहता है कि झूठ तुमने बोला है तो मेरे से कोई उम्मीद मत करो। तो मिरन कहती है कि एक मैं ही हूँ जो तुम्हें माउंटेन में ले जा सकता है और तुम्हें तो यहाँ का रास्ता भी नहीं पता है, तुम चाहते हो कि मैं तुम्हें गाइड करूँ तो एक बार फिर सोच लो। तभी मिरन की मॉम कहती है, क्या तुम हमें अपने बॉयफ्रेंड से इंट्रोड्यूस नहीं करवाओगे? तो जुआन कहता है, हेलो आंटी, मैं इसका बॉयफ्रेंड जुआन। तो ये सुनकर मिरन बहुत ही ज्यादा खुश हो जाती है। तो मॉम कहती है कि अगर तुमने ये पहले ही बता दिया होता तो हम इससे यहाँ रहने के पैसे नहीं लेते। तो मिरन कहती है, कोई बात नहीं मॉम, ये वैसे भी फ्री में नहीं रहता। अगले दिन में मिरन जुआन के रूम में होती है। वो कहती है, तुम टेंशन मत लो, मैं अपना प्रॉमिस निभाऊँगी, मैं कल ही तुम्हें माउंटेन में ले चलूँगी। ये कह के वो अपने रूम में चली जाती है। तो फिर रात को मिरन बहुत ही ज्यादा खुश थी क्योंकि जुआन उसका बॉयफ्रेंड बनने के लिए मान गया, तो वो खुशी के मारे नाच रही थी। उधर जियान भी बैठा हुआ था तो वो उसको नाचते हुए देख रहा था। जियान को तो वो पहली नजर में ही पसंद आ गई थी। तभी मिरन का हेयर बैंड नीचे गिर जाता है तो जियान आके उसे उठा के देता है। तो मिरन कहती है, तो तुम भी हमारे होटल में रुके हो? तो वो कहता है, हाँ मेरा नाम जियान है। मिरन कहती है, क्या तुम जुआन के साथ काम करते हो? तो जियान कहता है, नहीं मुझे ऐसे काम करने का शौक तो नहीं है, लेकिन मुझे समर इंटर्नशिप सर्टिफिकेट में जुहान की साइन चाहिए, पर वो मुझे अपने साथ ले भी नहीं रहा है और साइन भी नहीं कर रहा है। और हाँ, मुझे आंटी ने बताया कि तुम जुहान की गर्लफ्रेंड हो। प्रोफेसर जुहान का इतना बड़ा फैन पेज है लेकिन कहीं भी इसका जिक्र नहीं है। तो मीरन कहती है क्या तुम ये कहना चाहते हो कि वो मुझे डिजर्व नहीं करता? जियान कहते हैं हाँ कुछ ऐसा ही। तभी मीरन देखती है कि पीछे से जुहान आ रहा है, लेकिन वो उसका अनदेखा कर देती है और जियान से उसके बारे में बातें करने लगती है। जियान कहता है कि वो बहुत ही ज्यादा रूड है, क्या वो तुम्हारे साथ भी ऐसे रहते हैं? मीरन कहती है नहीं, वो मेरे साथ बहुत ही अच्छे से पेश आता है। क्यों मैंने सही कहा ना जुहान? तो जियान जुहान को देखकर कहता है मुझे तुम दोनों को अकेला छोड़ देना चाहिए, मैं चलता हूँ, और वह चला जाता है। तो जुहान मीरन को इग्नोर करके जूस निकालने लगता है। तो मीरन कहती है क्या हुआ, तुम्हें बात क्यों नहीं कर रहे हो, क्या इसमें तुम्हारे पसंद के जूस नहीं है? ठीक है तो कल मैं इसमें तुम्हारे पसंद के जूस रखवा दूंगी। इतने में जुहान वहाँ से चला जाता है। तो मीरन कहती है फिर चला गया, लेकिन कोई बात नहीं, कब तक ऐसे भागेगा। और ये पार्ट यहीं पर खत्म हो जाता है। तब तक के लिए bye bye and take care.